अर्विन जी थैंक यू सो मज़ फर बिइंग पार्ट अब पॉड्कास्ट, मैं आप सब पूछना चाहती हूँ कि में 13 को जो इंसिदेंट्स हुए थे, उसके बारे में अगर आप पताएं कि क्या हुआ था उस दिन मैं 13 माई को सुभा 9 बजे के करीब अर्विन किज्रिवल जी से मिलने उनके आवास पे गई थी, मुझे वहाँ पे स्टाफ ने ड्रॉइंग रूम में बिटवाया और बताया कि अर्विन जी घर पे हैं और वो मुझसे मिलने आ रहे हैं, फिर दूसरी बार एक और स्टाफ आय उसने भी मुझे यही बात बोली, और मैं वहाँ बैठी वी थी, अराम से बैठी वी थी, इतने में बिभव कुमार जो कि उनके पियस थे, वो वहाँ पे धन धनाते वे आते हैं, और वो चिलाने लगते हैं और गालियां दे रहे थे, और उन्होंने मुझे बोला कि तिरी आ क्या है, तिरी हिम्मत कैसे हुई, हमें मना कर दे, तेरे को तो हम सबक सिखाएंगे, नी चौरत, पता नहीं क्या-क्या बोल रहे थे वो, और उस समय मैं बहुत सत्पका गई, और मैंने उनको बोला भी कि भई, क्या हो गया, मतलब अर्विन जी आ रहे हैं, क्या हो क्या गया तो इतना मैंने बोला और इतने में उन्होंने हाथ छोड़ दिया, उन्होंने मुझे साथ आठ थपड, पूरी जोड से मारे, मैं सोफे पे बैठी थी, वो सामने खड़े थे, वो मारे ही जा रहे थे, मुझे बिलकुल समझ नहीं आया कि क्या हुआ, इतने में मैंने अपने वो सेंटर टेबल है, उस पे जाके टकराया, मैं नीचे गिरी और फिर उन्होंने मुझे लातों से मारना शुरू किया, और मैं चीकती रही, चिलाती रही, मैं मदद मांगती रही, और मैंने उन्हें इतनी बार बोला, कि मेरे पीरिड्स चल रहे है, मुझे छोड़ दो, आदमी नहीं माना, वो अकेला था कमरे में? जी, उस वक्त वो अकेले थे उस कमरे में, और जब इतना जादा मुझे वो पीट चुके थे, उसके बाद मैंने किसी तरीके से अपने आपको छुड़ाया, और मैं वापस सोफे पे जाके बैठी, और मैं बहुत अजिटेटेट थी, तो मैंने तुरंत 112 नंबर पे कॉल करी, मैंने पुलिस को क्राइम रिपोर्ट करा, जब मैं कॉल कर रही थी, तो उसने मुझे देखा, और उसने मुझे बोला कि मैं तुम कुछ कर लो, हमारा कुछ नहीं बिगाड सकती, और तुमको तुम मार के गड़वा देंगे, पे खड़ी होती है, उनको बुला के लेकर आया, जब सिक्योरिटी अंदर आई तो मैंने उन्हें बताया, मैं बतला बहुत जादा एजिटेटेट थी, और मैं उन्हें चीक चीक के बता रही थी, कि मेरे साथ क्या हुआ, मैंने उन्हें बताया कि बिभव ने कैसे लातों से घूसों से, थपड़ों से मेरी पिटाई करी है, और यहीं बैटके, यहीं पे मेरी पिटाई हुई है, तो उन्हें ने बोला, क्योंकि बिभव ने मेरे सामने उनको बोला था कि इसको बाहर भेंको, तो मैं उनको बोलती रही, उन्हें मेरे को समझाना शुरू करा कि नहीं बाहर निकलिये, मैंने उन्हें बताया कि मैंने 112 नंबर पे कॉल कर दिये पुलिस को आने दो, ये क्राइम सीन है, यहाँ पे मेरे साथ इतनी बड़ा हाथसा हुआ है, मैं मेंबर ऑफ पार्लिमेंट हूँ, मैं फॉर्मर डेली आठ से दस मिनट चलाओगा और उसमें पूरा टाइम मैं देख रही थी बभव मुस्कुराते वे विडियो बना रहा था जब एंड में मुझसे मैं बिल्कुल अपना आपा खो गई, कि एक तो मेरे को इतनी बुरी तरीके से पीट दिया गया उपर से वो वहाँ पे आकर मुझे ही बोल रहे हैं कि आप बाहर जाओ विभव से कोई पूछ भी नहीं रहा कि भई तुमने क्यों मारा, कैसे मारा ऐसे कैसे हो गया तब मैं अपना आपाख होया और मेरे मूझसे कुछ अपशब निकले जो बाद में पता चला तो पुलिस का मैंने मीडिया के द्वारा ही एक स्टेट्मेंट सुना कि किस तरीके से ये जो वीडियो है, इसका सोर्स पूरी तरीके से फॉर्माट कर दिया गया है अगर वो दस मिनट की वीडियो जो मैं चीक-चीक के बता रही हूं कि मेरे को कहां मारा, कैसे मारा, मेरा हाल जो अगर देख ले कोई, तो वो बिलकुल बात क्लियर हो जाएगी, तो evidence के साथ भी tamper करा गया So, according to what you're saying, दो वीडियो है, एक तो CCTV वीडियो है जिसमें पूरा sequence है जो अभी तक रिलीज नहीं हुआ through the CM's resonance और दूसरा जो विभव जी ने खुद वीडियो बनाया है वो भी है, दो वीडियो sources है अभी, जी बिलकुल दो वीडियो sources है, और ये जो second वीडियो है, मैं इसी का बता रही हूं आपको कि वो वीडियो actually पूरी वीडियो है वो 8, 9, 10 minute की वीडियो है तो जब वो आपको मार रहे थे, वो वीडियो ले रहे थे नहीं, जब मैं वापस आके बैठी, जब मैं सोफे पे दुबारा आके बैठी हो मैंने 112 नंबर कॉल करा ये बाहर गया, ये security वालों को ले कर आया, जब security वाले वहां आए, तब वो वीडियो लेना शुरू करा है, जब मुझे मार पिटाई कर रहे थे, तो वो अकिला था कमरे में, तो वो वीडियो कैसे ले सकता है तो जब ये मार पिटाई हो रहे थी ये वार ओविशली स्क्रीमिंग, कोई ऐसे silently तो नहीं मार खा सकता तो जब वो आपको मार रहे थे and it is, I mean, according to what you have said, it is quite gross, he आपने कहा, 7-8 बारी he kicked you on the chest, stomach pelvis, और आपके periods चल रहे थे, उद्वर, he dragged you your shirt was pulled up, as per this, you were screaming for help, घर में और कोई नहीं था आपके मताबिक? मुझे बताया गया था कि अर्विंद केश्रिवाल जी घर में हैं और वो मुझे से मिलने आने वाले हैं और मैं बहुत जोड़-जोड़ से चीक-चीक के help मांग रही थी लिकिन कोई मदद के लिए नहीं आया स्वाती जी, आप उनके घर कई बार जा चुके हैं किया हर बारी आप appointment लेके जाते थे इस बारी शायद नहीं लेके गए क्या उस वज़े से नरास थे क्या हो सकता था उस दिन मैं appointment लेके तो hardly कभी गई हूं जब जब मैं घर गई हूं तब तो मैंने कभी भी appointment लिया हाँ जरूर है कि अगर office जाते हैं उनके क्योंकि उनकी meetings लगी भी होती है और बहुत एक protocol होता है तो अगर secretariat जाते हैं तब एक बार office पे के लिए official time लेके जाया जाता है लेकिन जब घर जाते हैं तो मैं ऐसी जाती हूँ यह यह कहते हैं कि मैं trespass कर रही थी मेरे पास कोई appointment नहीं था तो मैं यह जानना चाती हूँ कि अगर मैं trespass कर रही थी तो फिर तो gate पही रोकते थे फिर अंदर से अंदर तक मैं पहली बात कैसे चली गई और दूसरी बात जो ये कहना चाह रहे हैं कि मेरे पास कोई जी अपॉइंटमेंट ही नहीं था तो मैं तो हमेशा ऐसी गई हूँ मुझे हलका सा इल्म भी नहीं था कि अगर ऐसे मैं मतलब आज कुछ मेरे साथ होने वाला है और अगर उनको लगता है कि अपॉइंटमेंट लेना बहुत इंपॉर्टन है तो उसी वक्त वहीं पे मेरे को बोल देती कि बाहर चले जो मैं बाहर चली जाती मतलब आप अपॉइंटमेंट लेकर नहीं आएगा कोई तो आप उसको पीट तोगे और वो भी उस इंसान को जो आज तक कभी आपके घर में अपॉइंटमेंट लेकर आया ही नहीं मैं तो 20 साल से जानती हूँ वो हमारे घर आते हैं हम उनके घर जाते हैं तो ये तो बहुत अजीब बात है तो वोट यू थिंक कि जब आप आप मदद मांग रही थें कि आपको पीटा जा रहा था ऐसे तो होई नहीं सकता कि CM के घर में कोई नहीं हो और ऐसी पिटाई हो रही हो किसी की और कोई बाहर ही ना निकले कमरे से जी वही अजीब बात है और मैं बहुत जोड-जोड से चीक रही थी चिला रही थी सच तो यह है कि कोई मदद के लिए नहीं आया पुलिस अब इस बारे में इन्वेस्टिकेट कर रही है कि क्या हुआ, क्यों हुआ और किसके इंस्ट्रक्शन्स पे मैं पीटी गई हूँ यह सारी चीजों पे अभी इन्वेस्टिकेशन चल रहा है और दिल्ली पुलिस के साथ मैं पूरी तरीके से कॉपरेट कर रही हूँ तो इस वक्त अब इससे जादा मैं क्या बोलूँ बिकॉस इस अ मैटर ओफ इन्वेस्टिकेशन्स आप कह रही है किसी के इंस्ट्रक्शन्स पर याने कि खुद बखुद भिभव में इतना इतनी जुड़त नहीं होगी कि वो खुद पीटे is that what you're saying मैं यह नहीं कह रही मैं यह कह रही हूँ कि मेरे साथ बहुत बुरी तरीके से मार पिटाई हुई है अब बहुत सारे सवाल उठते हैं वो जो सवाल है कि कैसे पिटी क्यों पिटी बिभव ने अकेले मारा क्या किसी के इंस्ट्रक्शन्स पे मारा यह सारी चीज़ें अब matter of investigation है दिल्ली पुलिस के साथ मैं पूरी तरीके से cooperate कर रही हूँ हाँ मैं यह भी है लेकिन मैं किसी को clean shit नहीं दे रही क्योंकि fact यह है कि मैं drawing room में थी अर्विन जी घर पे थे और मुझे बहुत बुरी तरीके से पीटा गया मैं चीक रही थी चिला रही थी पर कोई आया नहीं यह भी fact है कि आज तक इतना सब कुछ हो जाने के बावजूद मेरे पास अर्विन जी का कोई call नहीं आया और वो मुझे से अभी तक नहीं मिले यह भी fact है कि इस पूरे प्रकरण में अर्विन जी उस आरोपी को पूरी तरीके से बचाते हुए दिख रहे हैं वो उसको लेके लखनाव घूम रहे हैं वो उसके लिए प्रोटेस्ट पे सड़क पे उतरे इतना तो उन्होंने मनीश जी जब अरेस्ट हुए थे उनके लिए भी नहीं करा तो यह जो चल रहा है और पूरी तरीके से पूरी पार्टी में हर इंसान को इंस्ट्रक्शन्स दिये गए है कि मेरा क्यारेक्टर असासिनेट करो मेरे विक्टिम शेमिंग करो मुझे मतलब बुरी तरीके से तो यह मुझे जो दिखरा है इसको लेकर मैं किसी को भी क्लीन चट नहीं देरी बट डेफिनेटली आ वांट देली क्लीन चाहिए और उसके बाद जो भी सच है उसको सामने आना चाहिए क्या ऐसे हो सकता है कि यह वो घर इतना बड़ा है कि आप ड्रॉइंग रूम में आपको मारा जा रहा है और बाकी जो कमरे हैं अगर कोई उन कमरों में है तो उनको सुनाई नहीं दे रहा ऐसे हो सकता है क्योंकि आप जानती है आप गई हुई है उस घर में तो उस घर में जब मैं गई थी तो पहले मैं डाइनिंग रूम के बाहर गेट तक गई थी डाइनिंग रूम का गेट हमेशा खुला रहता है तो मैं वहीं पे थी, drawing room और dining room बिलकुल आसपास है तो जो वो gate खुला वा था और मैं उस कमरे में drawing room में पिट रही थी तो अब ये दिल्ली पुलिस बताईगी कि मैं जब इतनी जोड से चीक चिल ला रही थी तो वहाँ पे जो लोग थे वो क्यों नहीं आए या उन तक आवाज नहीं गई मतलब बहुत अजीब बात है और एक बात पताईए कि अगर आवाज नहीं गई तो जब मुझे पुलिस से बाहर निकाला जा रहा है I'm a member of parliament, I'm the former chairperson of the Delhi Commission for Women and on top of it, मैं 2006 से इन लोगों के साथ काम कर रही हूँ तो अगर मुझे बाहर निकाला जा रहा है तो तब तो कोई आता तो तब भी कोई नहीं आए How long have you known Bhibhav Ji? I know him since 2006 only Since 2006 क्या वो बहुत करीबी रिष्टा है उनका Arvind जी के साथ? हाँ, starting में नहीं था लेकिन अब Arvind Kijriwal जी के सबसे बड़े राजदार और सबसे करीबी आदमी इस वक्त बिभव कुमार है वो कोई मामूली पिये नहीं है अगर आप उनका घर देखें तो उनका घर इतना अलिशान उनको घर दिया गया है इतना तो किसी मंतरी को भी दिल्ली में नहीं घर मिलावा है तो वो एक बहुत रसूकतार और बहुत पावरफुल आदमी है इस वक्त इस पूरी पार्टी में और पूरी पार्टी उनसे डरती है और उनके ओपर assault का केस पहले भी हो रखा है तो ये सब बाती है डरती है क्यों डरते हैं लोग? लोग डरते हैं उनका जो मतलब ऐसा एक पूरी पार्टी में मेसेज है कि अगर बिभाव नराज हो गया आपसे तो फिर आप खतम हो पार्टी में इस पार्टी में पहले भी वाइलन्स के इंसिदेंट्स हो चुके हैं रफश ट्रीट्मेंट कुछ लोग openly कहते हैं कुछ लोग कहते हैं कि दबे पाउं चलना पड़ता है अर्विन जी के आसपास Is it a culture of violence which has been promoted right from the top आप क्या समानेंगे? देखिए एक पार प्रशांत भूशन जी और शांती भूशन जी को भी इसी तरीके से एक मॉब के द्वारा धक्के मारके निकलवाया गया था हम सब ने देखा था कि अभी कुछ दिन पहले एक चीफ सेकरेटरी को भी ड्राइंग रूम में ही पीटने का एक बहुत गंभीर आरोप लगा था और तीसरा मेरे साथ ये इंसिडेंट हुआ है अभी तक मुझे कभी ऐसा लगा नहीं लेकिन जब मेरे साथ खुद हो गया है और मैं इतनी बुरी तरीके से पीटी गही हूँ तो अब मेरे पास क्या बोलने को बचा है तो आप नहीं देखना हो तो आप ना देखें पर अपने व्यूवर्स के लिए I'm going to run it, you don't need to look at it उसमें जो वीडियो में जो दिखता है, it is not very clear about the room, there's a shaky video जो रिलीज हुआ है, अभी तक sources नहीं पता, it was leaked to the media, तो हम भी नहीं कह सकते ये किस ने रिलीज किया है but it's obvious कि अगर CM के घर के अंदर का वीडियो है, तो somebody close to the CM or close to the security personnel have released this video, अब इस वीडियो में जो हुआ है after this you make a call to the police पहले आप कहते हैं, CM और बिभव ने पिटवाया, माम एक से जो वीडियो है ये जब मैं पिट चुकी थी मैंने 112 के उपर call कर दी थी, उसके बाद जब बिभव ने ये देखा कि ये 112 की call हो गई है, उसके बाद वो भाग कर गया, security वालों को gate से लेकर आया और जैसे ही security वाले घुसे हैं, उसके बाद इसने वीडियो बनानी शुरू करी है, पर मैं वो जो वीडियो है, वो कम से कम 8 से 10 मिनट की वीडियो है, जिसमें मैं security वालों को चीक चिला के बता रही हूं कि मेरे को कैसे मारा गया है, मुझे कहा कहा मारा गया है, मुझे कैसे लातों घूसों से मारा गया है, मैं security वालों को बता रही हूं कि 112 नंबर पर मैंने call कर दी है, और police को आने दीचे, police एक बार आ जाएगी मैं यहां से चली जाओंगी, because otherwise they will tamper with the evidence, यह सारी चीजें मैं 8-10 मिनट तक पिटने के बाद चीक-चीक के बोल रही हूं, लेकिन security वाले, क्योंकि वो तो विभाव ने उनको बोल दिया था कि इसको ठाके फेंग दो, तो वो तो सुनी नहीं रहे थे मेरी बात, end में, जब मैं बिलकुल अपना आपा खो चुकी थी, मुझे दिख रहा था कि वो मुस्कुरा के वीडियो बना रहा है, फिर भी मैं अपना आपा खो चुकी थी, तब मैंने जब अपशब्द बोले, तो बस वो जो पूरा एक छोटा सा portion है, बस उसको मीडिया में selectively leak किया था, दो चीज़ हैं एक तो आपका अपशब्द और दूसरा आपका फो जो आपने पुलीस को बताया जो अपशब्द वाली बात है दो वीडियोस है, एक तो अपशब्द वाली और दूसरा जो आप चल के जा रही है, विच वील आप नहीं देखना चाहें तो ठीक है, जो आप चल के जा रही हैं, उसमें जो आम आदमी पार्टी के कुछ लोग हैं, वो उन्होंने प्रेस को बताया कि वो तो she's walking out normally, वो ना तो उनके कपडे भटे हुए हैं, क्योंकि आपने का था आपका shirt उपर किया था, and she's not limping, क्योंकि आपने का था कि you were kicked, तो वो limping नहीं है, पर एक woman there are two women in the video, जो आपको escort करके बाहर लेके जाते हैं, and आप point कर नहीं है, towards somebody, and there are two, three men who are standing around you, and they are also just watching you, तो वो कह रहे हैं कि अगर आपको इतनी बुरी तरह पीटा जाता, again I'm very sorry I'm raising these issues, because जो violence victims होते हैं, it is very disturbing to see those visuals, and to relive that incident, so I'm extremely apologetic मैं आपसे पूछ रही हूं, but just so that this can be sorted out, कि जब आप you have worked with several victims of violence, इसलिए मैं आपसे पूछ रही हूं, क्या, can somebody walk like this normally after being beaten so brutally? Ma'am, सबसे पहले मैं previous question पे एक clarification और देना चाहूंगी, मैं जब अपशब्द बोल रही थी, वो ही portion उन्हाने कट करके release करा है, मैं सिर्फ यह जानना चाहती हूं, कि विभव खुदी बैठके video बना रहे थे, तो वो पूरी की पूरी video का है, पुलिस ने media को यह information दी है कि जो इनके phone हैं, यह format कर चुके हैं, और वो video का अभी तक source भी पता नहीं चल रहा तो सिर्फ मेरा यह सवाल है, कि अगर जो इनसान सही है, और सामने वाला कुछ गलत कर रहा है, और तुमारे पास इतनी important video भी है, तो तुम उसको original, पुलिस को क्यों नहीं दोगे अपने आपको बचाने के लिए, तो एक मेरा यह सवाल है, दूसरा आपने जो मुझसे बोला, मैम मैंने दिल्ली महिला आयोग में, एक लाख सतर हजार से ज्यादा cases में सुनवाई करवाई है, साट हजार sexual assault survivors की हम लोगों ने counselling करी है, दो लाख court cases से ज्यादा में हमने hearings करवाई है, जब court में hearings हो रही थी, sexual assault survivors की, तो हम वहाँ पे हमारे lawyers वहाँ पे खड़े थे, उनकी मदद कर रहे थे, अपने पूरे 9 साल के कारेकाल में मैं हजारों survivors से मिली हूँ, और हर तरीके के survivors से मिली हूँ, domestic violence sexual assault, हम लोगों ने धाई हजार से ज़ादा तो rescue operations करे हैं में से बहुत सारे operations मैंने lead करें, और उन लड़कियों को sex traffickers के भी चुंगल से हम लोग निकाल के भार लेकर आएं तो मेरा इतना काम है पर मैं जब भी किसी भी survivor से मिली, एक चीज हर survivor के लिए common होती है, जब वो अपनी आवाज उठाती है, तो उसकी पूरे देश में हर लड़की जो अपनी आवाज उठा देती है, उसकी कहानी है मैं निर्भया की मम्मी से मिली थी, और उन्होंने एक बात पुली थी, जो मैं जिंदिगी में कभी नी पुला सकती, उन्होंने मुझे ये बोला था, कि कभी कभी मुझे ऐसा लगता है, कि अच्छा हुआ, मेरी बेटी अब दुनिया में नहीं है, क्योंकि जो इस देश में न्याय पानी की जिल्लत है, कम से कम वो तो उसको नहीं देखनी पड़ रही निर्भया से भी पूछा गया था कि तुम बस में क्यों गई, आटो में क्यों नहीं गई, रात में क्यों गई, दिन में क्यों नहीं गई, वो लड़का कौन था, तो इस तरीके की जो विक्टिम शेमिंग है, ये हर लड़की के साथ होती है, ये कोई नई बात नहीं है, अब जो आपके साथ मार पिटाई होती है तो आपका first reaction क्या होता है? You are very agitated. Obviously there is pain, but there is agitation which takes you over. There is a very high adrenaline also running through your body. आपको, अगर कोई गोली भी मार दे, तब भी आप उठके भागते हो, क्योंकि आपको अपने आपको बचाना भी है और आपको न्याई भी पाना है. तो ये कहना, कि देखे CCTV footage में ये ऐसे चल रही है. पहली बात तो, जहां तक दिल्ली पुलिस ने जो मीडिया में से बाचीत हुई है, उसमें तो मीडिया में ये चल रहे है कि CCTV footage तो अभी दिल्ली पुलिस के पास ही नहीं पहुँचे. तो क्या ये CCTV footage बिल्कुल करेक्ट है, क्या ये डॉक्टर्ड है and on top of it, मैं अभी चल रही हूँ और चार दिन बाद मैं लिंप कर रही हूँ, तो किसी को भी जिसको भी चोट लगी होगी, उसको ये समझ आएगा, कि जब चोट गरम-गरम होती है, उसमें इंसान दौड भी जाता है, अरे fracture भी हो जाता है, तब भी इंसान दौड जाता है, और जब वो चोट सेटल करती है, और जब आप actually realize करते हो, कि आपके साथ क्या हो गया, मतलब तब जाके, वो दर्द उभर के आते हैं, तो ये कहना, कि वो तेज चल रही थी, फिर बाद में वो देखो, लिंप कर रही है, मुझे लगता है, इससे बुरी victim shaming क्या हो सकती है, दुख यस बात का है, कि दिल्ली की महिला मंत्री, ये कहती है, कि देखो, इसके तो कपड़े नहीं फटे, देखो, इसके तो सर नहीं फूटा, तो बस अब इसी की कसर रह गी थी, वो भी करवा देते, and on top of it, मैंने कब F.I.R. में कह दिया, कि मेरे कपड़े फट गए, मैंने कब F.I.R. में कहा, कि मेरा सर फट गया जी, मैं खूनम खून हो गई, exactly जो मेरे साथ हुआ है, word to word, बिल्कुल मैंने वही लिखा है, मैंने ना आगे लिखा, ना पीछे लिखा, और मैं अगर गलत हूँ, मैं बिल्कुल तैयार हूँ, मैं चाहती हूँ, कि पुलिस करें, उससे सब क्लियर हो जाएगा, मैं बिल्कुल चाहती हूँ, कि पुलिस मेरा पॉलिग्राफ टेस्ट कर ले, क्योंकि मैं इस आरोप के साथ, कैसे जिन्दा रहूं, जिस लड़की ने हमेशा, और लड़कियों को हिम्मत दी लड़ने के लिए, आज उसी को तुमने पूरी दुनिया के सामने ऐसे दिखाया, कि ये तो जूटे आरोप लगाती है, तो मैं इसके साथ कैसे जिन्दा रहूं, ये तो पूरे विमन्स मुवम्मेंट के काज के लिए बहुत बड़ा धका है, so I am willing to do anything to tell that it is actually the truth. When you made the call to the police, तो उस वक्त दो तीन अलग अलग बयान थे, CM और विभव ने पिटवाया, CM ने विभव से पिटवाया, विभव ने अकेले पिटा, Have you given a clean shit to Arvind Kejriwal की उन्होंने कुछ नहीं किया, उन्होंने विभव ने अपने आप किया है, who did what? देखे, मैं किसी को भी clean shit नहीं दे रही, सच्चाई तो ये है कि मेरे को Arvind Kejriwal जी के drawing room में बहुत बुरी तरीके से लातों और घूसों और थपड़ों से मारा गया है, और ये बात M.L.C. में भी निकल कर आई है, M.L.C. just for viewers, medical legal case, हाँ जी, तो इतनी मेरे को मतलब चार दिन बाद मेरी M.L.C. हुई, उसमें भी मेरी injuries निकल कर आई है, तो ऐसी situation में, जब मुझे इतनी बुरी तरीके से पीटा जा रहा है, और मैं चीख चिला के, मदद के लिए मांग कर रही हूँ, और मैं ड्रॉइंग रूम में ही हूँ, और घर में और भी लोग हैं, और कोई मेरे को बचाने नहीं आया, तो मैं कैसे किसी को clean chat दे सकती हूँ, number one, number two, जब जैसे ही मैंने complaint फाइल करी, पूरी की पूरी पार्टी को, मेरे खिलाफ उतारा गया, बार बार मेरा character assassination करा गया, बार बार मेरा victim shaming करी गई, edited videos, जो अब कहते हैं, जी source ही नहीं है, उनको मीडिया में leak करा गया, CCTV footage बता रहे हैं कि गायब करे गये, वो चो आरोपी है, उसको दुबारा crime scene पे बुलाया गया, और फिर वो tamper करेगा evidence, या नहीं करेगा, वो है यू सेंग बुलाया गया, क्या वो खुद नहीं जा सकता था, वो कैसे जा सकता है, अगर कोई उसको अंदर ना आने दे तो, ये सीम हाउस की बात कर रहे हैं, और ये भी पता है कि दो महीने पहले, उसका, he's no longer the PS, तो ऐसी थोड़ी ना, आप जा के देख लीचे, कोई भी जा के देख लीचे, ये क्या सीम हाउस में कोई भी ऐसी गुष सकता है, मैं भी अंदर तक अगर ड्रॉइंग रूम तक गई, तो मेरे को एंट्री दी, तभी तो मैं अंदर गई, नहीं तो मुझे गेट पही रोग देते, मैं गेट से ही चली जाती, पिर आपके बयान अलग-अलग क्यों थे, कि सीम ने पिटवाया, you know, the three things that you said, विभव, सीम और विभव ने पिटवाया, विभव से पिटवाया गया, विभव ने अकेले पीटा, जो फर्स्ट टू कॉल्स हैं, पहली बात तो मुझे समझ नहीं आ रहा था, कि मैं जब 112 नंबर पे कॉल कर रही थी, वो वहीं खाड़ा था, मैं बहुत एजिटेशन और डर में थी, कि मेरा फोन खीचेगा और मुझे फिर पीटेगा, तो उसमें मैंने उस समें, बहुत आजिटेशन में और बहुत डर में, और बहुत डर में, और आए वोस अलड़ी इन पेन ट्रॉमा, तो मैंने दो बातें बोली हैं, मुझे नहीं पता कि वो एक बोली है, दो बोली हैं, मैं उसको लेके, I'm not very sure, क्युकि मुझे ऐसा लगा, क्युकि मुझे बिभाव से मुझे पिटवाया, क्युकि उस समय मुझे यही उस वक्त, I felt that, but at the end of the day, today I have filed a proper complaint, and उसके उपर investigation अभी चल रही है, और मैं अब इस पारे में, कि मेर को किस ने पिटवाया, क्यों पिटवाया, कब पिटवाया, मैं अब इसके बारे में बात नहीं करूंगी, because there is an investigation that is ongoing, and I would like to participate in it. What was the delay, you know, आप अपने घर गए और उसके बाद, I mean, you've worked with so many victims, you know this, that sometimes immediately नहीं complaint होता, you feel alone, or whatever the reason, it took a lot of persuasion for you, for people to get you to come out, and speak about it. What was that trigger, कि आप बोले नहीं, and what was the trigger, जब आप बोले, वो डिले क्यों हुआ? जी, मैं अर्विन जी के घर से निकल कर, जब पुलिस टेशन पहुची, Civil Lines Police Station, तो वहाँ पे ऐसे चो के सामने, मैं बहुत बुरी तरीके से रो रही थी, मैं फूट फूट के रो रही थी, और मैंने उन्हें सब बताया, कि मेरे साथ क्या क्या हुआ, पर उसी वक्त, एक तो जो पेन और ट्रॉमा है, वो सिंकिन कर रहा था, उसी वक्त मेरे पास मीडिया के, बहुत सारे कॉल्स आने लग गगे, जैसी मैंने मीडिया के कॉल्स देखे, मैं घबरा गई, क्यूंकि मुझे इस बात की डर लगा, की इलेक्शन का टाइम है, and I don't want to politicize what happened to me, so at that moment I decided that I will leave, तो मैं घर गई, उसके बाद पार्टी के वरिष्ट नेता, मेरे घर आए, मुझे बोला गया, की पार्टी इसके उपर action लेगी, सक्त से सक्त action लेगी, क्योंकि उन्होंने मेरी हालत देखी, They came inside your house? Yes, they did. कितने लोग आये थे? थे कुछ लोग. Okay. उस ताइम वो they had sympathy with you? They had, because अगर आप देखें, तो Sanjay Singh जी आये थे मेरे घर पे, उन्होंने मेरा हाल देखा, उन्होंने देखा कि जो लड़की, एक fighter है हमेशा, आज वो एक victim बन गई, उन्होंने वो सब कुछ देखा, मैं रो रही थी, मैं pain में थी, और मैं बार-बार सब को बता रही थी, कि मेरे साथ क्या हुआ, उन्होंने मेरा हाल देखकर, वो अर्विन जी के घर पे भी गए, उन्होंने बिभव से भी बातचीत करी, ऐसा उन्होंने मुझे बताया, और उसके बाद सब कुछ देखकर, अगले दिन उन्होंने एक press conference भी करी, जिसमें उन्होंने ये बात मानी, कि स्वाती इस देश में महिलाओं के लिए, एक बहुत मुखर आवाज है, और उसके साथ बहुत ज़ादा मारपीट हुई, और इसी लिए, अर्विन जी संग्यान ले रहे हैं, और अर्विन जी बिभव के खिलाफ आक्शन लेंगे, ये प्रेस कॉंफरेंस पूरे देश ने देखी है, मुझे बोला गया कि आप कंप्लेंट मत कीजिए, हम आक्शन लेंगे, पर अगले ही दिन हमने देखा कि किस तरीके से बिभव कुमार लकनव में इन लोगों के साथ दिखे, मैं जब उस तिन, जिस दिन मैंने कंप्लेंट करी, मैं जब उठी, तो मैंने मेरे माइंड में सबसे पहले ये थौट आया, कि मैंने इतनी हजारों लड़कियों को, लाखों लड़कियों को, जब वो मेरे पास आती थी, और इतने गिनोने क्राइम्स के साथ मेरे पास आती थी मैंने उन्हें हमेशा हिम्मत बढ़ाई और मैंने उन्हें हमेशा ये बोला कि चाहे कुछ हो जाए, चाहे पूरी दुनिया तुमारे खिलाफ हो जाए तुम लड़ो और चाहे अकेले लड़ना पड़े तुम लड़ो तो मुझे जब मैं उठी तो मुझे एक इतनी इतनी ग्लानी की फीलिंग हुई कि मैंने इतनी महिलाओं के साथ को हिम्मत दी और उन्होंने इतनी बड़ी-बड़ी लड़ाईयां मेरे कहने पे लड़ी और मैं क्यों नहीं complaint फाइल कर रही I have to file a formal complaint because it is a criminal case यह कोई ऐसा case नहीं है जिसको अपाटी can brush it off under the carpet तो इसलिए मैंने उस तिन complaint फाइल करी और मेरे अंदर ये thought बार बार आ रहा था कि जो आदमी इतनी हिम्मत दिखा सकता है कि वो CM के drawing room में member of parliament को former chairperson of Delhi Commission for Women को इतनी बुरी तरीके से पीट दे तो वो एक आम महिला के साथ क्या करेगा Those thoughts came into my mind and by then I had gathered enough strength and मैंने ये decide कि मैं fight करूंगी और मैं complaint करूंगी मुझे बोला गया था कि अगर तुमने ये complaint file कर दी तो पूरी party तुम्हें अकेला कर देगी मुझे बोला गया था कि पूरी party तुमको BJP का agent बना देगी मुझे बोला गया था कि कोई मेरे साथ नहीं खड़ा होगा फिर भी मैंने ये नहीं सोचा कि मेरा क्या होगा मेरे career का क्या होगा मेरे साथ ये लोग क्या करेंगे मैंने सिर्फ ये सोचा कि जो चीज मैंने सारी महिलाओं को बोली है कि आप हमेशा सच के साथ खड़े हो आप सची सची कम्पलेंट करो लेकिन आपके साथ अगर कुछ कलात हुआ है तो आप जरूर लड़ो तो आज मैं खुद कैसे नहीं लड़ सकती So there was only one thought in my mind And that is why I filed a formal complaint And जो उन लोगों ने मुझे डराया था और जो उन लोगों ने मुझे बोला था वो actually सच निकला क्योंकि जैसे ही मेरी complaint हुई उसके बाद all hell has broken loose in my life In what way? पूरी party को मेरे खिलाफ उतारा गया है हर दिन press conferences होती है हर दिन ये बोला जाता है कि मैं BJP की agent हूँ मुझे एक बात बताईए मैं 9 साल से तो public life में हूँ उससे पहले मैं 2006 से काम कर रही हूँ लेकिन मैं back end में काम करती थी मैं 2015 से तो सबके सामने काम कर रही हूँ मैंने कितने बड़े-बड़े मुद्दे इस देश में बिना डरे उठाए हर पार्टी जहां पे मुझे गलत लगा मैंने उसके खिलाफ action लिया है तो मैं आज BJP की agent बन गई जिस दिन तक मैंने complaint नहीं फाइल करी उस दिन तक मैं लेडी सिंगम थी मैं इस देश की सबसे महिलाओं में सबसे मुखर आवाज थी और जैसे ही मैंने एक ऐसे आदमी के खिलाफ complaint फाइल करी जो पार्टी में बहुत जादा रसूख रखता है जो सबका चहेता है उस आदमी के खिलाफ जैसे ही मैंने complaint फाइल करी तो मैं बीजेपी की agent बन गई ये बोला जा रहा है कि बीजेपी ने मेरे को डराया कि मेरे खिलाफ जो case है उसमें वो पता नहीं क्या कर देंगे ऐसा तो महिला मंतरी बोल रही है आतिशी और आप ये देखिए कि वो case क्या है वो 2016 में मेरे खिलाफ case फाइल किया गया है बिलकुल फरजी case है उस case में कोई merit नहीं है उसके बाद 2017 में चार्टशीट भी हो गई है मैं कभी उस case में arrest भी नहीं हुई और मैं arrest हो भी नहीं सकती क्योंकि चार्टशीट फाइल हो चुकी है उस case के हो जाने के बाद दो बार और मुझे tenure दिल्ली महिला आयोग का दिया गया CM साहब द्वारा भी और LG साहब द्वारा भी तो ये बात तो बिलकुल clear है कि वो बिलकुल फरजी case है डेड़ साल पहले high court ने उस case में stay लगाया है और वो stay में high court ने ये बात मानी है कि जब कोई पैसे का लेन देनी नहीं हुआ तो काहें का corruption तो जिस case में already high court stay दे चुका है उस case की वज़े से मैं डर जाऊंगी मुझे लगता है पूरे देश को ये बात याद होगी कि जब पिछली बार पिछले साल मैं मनीपुर गई थी वहाँ पे बिलकुल war zone जैसे हालात थे मैं जब वहाँ पहुँची गोली बारी इधर उधर सब जगा चल रही थी अकेली अपनी एक साथी अदिली महिलायों की मेंबर वंदना सिंग के साथ मैं वहाँ पहुची थी जब हम वहाँ पहुचे EK47 लेके लोग गोम रहे थे गोलियां चल रही थी बिना security के बिना bulletproof jacket के बिना bulletproof गाड़ी के वहाँ पर तब तक chief minister भी नहीं पहुच पाये थे मैं हम लोग अकेले गए तो जो लड़की मरने से नहीं ड़ती वो एक फड़ी केस से ड़ जाएगी किस तरीके के बाते की जा रही है मेरे नौ साल के कारेकाल में कितनी बार death threats मिले कितनी बार rape threats मिले मेरे को security भी नहीं है मेरे पास पर फिर भी मैं लड़ती रही अकेले लड़ती रही और मैं डर जाओंगी Was Arvind Kejriwal with you in the sense that he supported you जब आप ऐसे लड़ती थी do you feel let down your friends in the party but a person with whom you have worked for almost two decades do you feel that let down by him 2006 मैंने अपनी engineering खतम करी थी और मैं देश के लिए कुछ करना चाहती थी मैं लोगों की सेवा करना चाहती थी मैं Arvind Kejriwal जी से मिली और 2006 से उनके साथ काम कर रही हूँ साथ साल तक मैं जुग्यों में रही हूँ और मैं जुग्यी में ही रहती थी मैंने अपना घर भी छोड़ दिया था और मैं जहां रहती थी वहाँ पे मैंने सुचना के अधिकार पे लड़ाई लड़ी राशन की लड़ाई लड़ी महिलाओं के लिए लड़ाई लड़ी और जब India Against Corruption का मुव्मेंट हुआ तो उस पूरे मुव्मेंट में बहुत बड़े बड़े लोग जुड़े एक 23 मेंबर की कोर कमिटी बनाई गई और उस कोर कमिटी की यंगेस्ट मेंबर मैं थी पूरा बैक एंड मुव्मेंट का मैं समालती थी कभी सामने भी नहीं आई हमेशा पीछे से मैंने काम करा इतना संघर्ष करा है उसके बाद दिली महिला आयोग में आई पूरे देश ने देखा है कि कैसे कितनी बार अपनी पार्टी से भी मैंने बहुत तीखे सवाल पूछे और मैंने काम करा मैं ये संघर्ष के साथ आज मैं जहां पे हूँ वो बनी पर आज मैं बहुत आहत हूँ और मैं बहुत दुखी हूँ जिन लोगों के साथ मैंने इतने साल काम किया उन्होंने जब मेरे को इतनी बुरी तरीके से पीटा गया तो मेरा साथ नहीं दिया मुझे अकेला कर दिया आज मैं पूरी तरीके से अकेली हूँ मेरे साथ कोई नहीं है क्योंकि 20 साल से मैं जिस party में काम कर रही हूँ वही party में मेरे दोस्त भी है मेरे एक-एक दोस्त को call करके धमकाया जा रहा है कि अगर उसके साथ दिग गए अगर उसके साथ कोई उसके favor में tweet तक कर दिया तो तुमको छोड़ेंगे नहीं तो मैं party से निकाल दिया जाएगा उनके पास गाड़िया है तो उनकी गाड़ी से मैं अलग-अलग जगाओं पे गई अभी 164 स्टेटमेंट कराने तो उनकी गाड़ियों के details भी flash करे गए हद कर दी मेरे सारे दोस्तों को call करकर के बोला जा रहा है इसकी कोई personal video दो इसकी कोई personal photo दो dance करते वे video दो कुछ भी दो, कुछ भी निकालो US गई थी तो US में जहां पे आम आदमी party volunteers के साथ रुकी उनको force करकर के प्रेशराइज करा जा रहा है कि कोई तो video निकाल के दो कुछ तो दो तो पूरी के पूरी machinery को और एक पूरे के पूरे troll mechanism को मेरे उपर छोड़ दिया गया है तो मैं इस वक्त बहुत ज़्यादा आहत हूँ और मैं बहुत दुखी हूँ कि मैं आज इतनी लड़ाई लड़कर भी क्योंकि मैं सत्ता के सामने नहीं जुखी क्योंकि मैं ऐसी नहीं हूँ कि मुझे power और बाकी चीजों से चुप कर आया जा सके मैं सिर्फ अपने सच के लिए लड़ी तो आज मेरी यह हलत कर दी गई है कि मैं बास अखेली हूँ मेरे साथ कोई नहीं है अब आम आदमी पार्टी के बहुत से वॉलंटियर्स जो है अमेरिका में हैं वो, they help the party, they help Arvind Kejriwal बहुत से लोग यह कह रहे हैं कि शायद इसमें Vibhav जी knows about foreign funding and he knows too much about the funding which has come in from different parts of the world and that is what makes him so powerful and so imperative to have next to him इसलिए शायद Kejriwal जी Vibhav के against कुछ नहीं कहेंगे चाहे जो मर्जी विभव ने किया हो क्या यह हो सकता है इसमें तो कोई शक नहीं है कि Vibhav उनका बहुत राजदार है और जो भी है सब Vibhav को पता होता है इसमें तो कोई शक्की बात नहीं है क्या हुआ, क्यों हुआ किसलिए वो उनको बचा रहे हैं यह तो अब investigation का matter है जिस तरीके के मेरी victim shaming और character assassination करा जा रहा है और जिस तरीके से मुझे बार-बार intimidate कराया जा रहा है मेरे हिसाब से यह किसी को भी शोभानी देता मैं यह भी बोलना चाहूंगी क्योंकि मैंने देखा कि कैसे एक male mantri, Saurabh Bhardwaj उन्होंने एक tweet को retweet करा tweet party के बहुत एक one of the important handles से tweet करवाया गया जिसमें यह लिखा था कि देखिये, मेरी photo दिखाई गई कि देखिये, इसकी shirt में button नहीं है तो जो male mantri है वो यह कहते हैं कि हम तो यही कह रहे हैं, देखिये नहीं है, यही तो इसी तरीके से तो contradictions हैं, जो case खतम हो जाएगा कि case जूटा है मैं यह जानना चाहती हूँ कि एक पुरुष मंत्री को क्या यह शुबा देता है क्योंकि जब उन्हां नहीं यह करा तो सब ने zoom करके देखा मेरे chest को कि यहाँ पर button है या नहीं क्या यह शुबा देता है मतलब मंत्री बैठकर अब औरतों के button है या नहीं इसके उपर बातचीत करेंगे और उनको भी बता दूँ और सबको बता दूँ कि जो मेरे कपड़े थे वो police के पास है investigation हो रही है उसमें button थे भी और वो button खुले भी थे मैं ये समझ नहीं पारी कि इस तरीके से क्यों बिभव के support में पूरी की पूरी party आए ये वही party है जो मेरी party है ये वही party है जो हमारे खून और पसीने से बनीवी party है हम 2012 में निर्भया के लिए सडकों पे उतरे थे मैंने खुद लाठी खाई है बहुत बुरी तरीके से मेरे सथ लाठी चार्ज हुआ था वो party आज बिभव कुमार को बचाने के लिए अर्विन केजरिवाल जी के साथ सडक पे उतरती है महिला नेता सडक पे उतरते है तो मेरे बहुत सारे सवाल है और मैं इस वक्त बहुत आहत हूँ मैं बहुत अकेली हूँ और मुझे धमकाया गया था कि तुम्हें खतम कर देंगे पर मैं इतना बता दूँ कि मैं खतम नहीं हूँगी मैं सच बोल रही हूँ और मुझे ऐसा लगता है कि सच में बहुत शक्ती है और अंत तक लड़ूँगी एक politician ने ये भी कहा है कि आप पे pressure डल रहा है एक chief minister है उन्होंने कहा है कि आप पे pressure डल रहा है कि किसी तरह आप compromise करें ये कई बार होता है victims के साथ जब वो बोल जाते हैं तो there is pressure either from the person who has done the crime or else family members या कि आप compromise करो क्योंकि it is extremely difficult to fight this you know it too या आप तयार होंगे या आपको justice चाहिए ma'am ये जो मेरी trolling कराई जा रही है जो victim shaming कराई जा रही है जो रोज रोज press conferences करी जा रही है वो मेरा character assassination करने के लिए करी जा रही है और वो इसलिए किया जा रहा है जिससे कि मैं दबाव में आऊ और मैं अपना matter खतम करूँ यही चीज तीन दिन तक मुझे डराया गया था कि अगर तुमने बोला ये तो बहुत बड़ी machinery है तुम्हें जूटा साबित कर देंगे सब कुछ होगा गलत videos आएंगी सब कुछ बोला गया था लेकिन मैं तब भी नहीं डरी और मैं आगे भी नहीं डरूंगी मैंने जो बोला है एक एक शब्द उस F.I.R. में बिलकुल सच है और मैं बोल रही हूँ मेरा polygraph test करा दीजे मेरा narco test करा दीजे मेरा जो test कराना है करवा लीजे मैं बिलकुल सच बोल रही हूँ और मैं क्योंकि सच बोल रही हूँ मैं किसी से नहीं डरूंगी इन्हें ये लगता है कि ये हर इंसान सत्ता के सामने जुक जाएगा किसी को भी कुछ भी करवा दो मार दो, पीट दो उसका character assassinate करवा दो उसके परिवार को बुरी तरीके से torture करो क्योंकि इस सब में तो मेरा परिवार के बारे में सोची कि मेरे परिवार का क्या हाल हो रहा होगा लेकिन हम लोग थोड़ी अलग मिट्टी से बने है और मैं इतनी सस्ती नहीं हूँ मेरे साथ जो हुआ वो बहुत गलत हुआ और मैं अंध तक लड़ूंगी और मुझे पता है इस लड़ाई में मैं अकेली हूँ मुझे पता है मेरा कोई साथ नहीं देगा मुझे पता है कि ये लड़ाई मुझे अकेली ही लड़नी पड़ेगी क्योंकि मैंने सारे survivors को देखा है को यह victim बना देंगे लेकिन मैं बताना चाहती हूँ कि मैं fighter हूँ fighter थी और fighter रहूंगी अकेले लड़ूंगी किसी की जरूरत नहीं है मुझे मैं अकेले लड़ूंगी लेकिन मैं जरूर लड़ूंगी आप सत्ता के बारे में बात कर रही थी कुछ लीक्स आई हैं from sources in आमादमी पार्टी कि शायद हो सकता है कि आपको कहा गया हो कि राजसभा की seat आपको you have to give it up क्योंकि किसी और किसी एक खास वकील के लिए वो seat चाहिए was that an issue देखिये अगर मेरी राजसभा की seat उनको वापस चाहिए थी अगर वो प्यार से मांगते तो मैं जान दे दे थी MP तो बहुत चोटी बात है और मेरा अगर आप पूरा करियर देखेंगे तो मैंने कभी भी कोई भी पद की लालसा नहीं दिखाई अपनी जिंदगी में 2006 में इंजिनिरिंग की नौकरी छोड कर मैं तब जुड़ी थी जब कोई जानता नहीं था किसी को तीन लोग थे ले दे के उन में से मैं एक थी तो मैं तब से काम करती आ रहे हूं जमीन पे काम करती आ रहे हूं 2006 से लेके 2012 तक मैंने सारे operations रन करे हैं I was absolutely the most important part of those three or four people Did you not see any signs of this जब प्रशान भूशन, शान्ती भूशन के साथ violence हुआ जब और भी किसे थे when it was agitational politics sometimes becomes vicious right Did you not see the signs की ऐसे हो रहा है I am not accusing you but I am just asking you कभी आपको doubt लग रहा था कि कुछ लोग बहुत ज्यादा पाफुल हो गए है कुछ लोग ज़रूरत से ज्यादा bullying कर रहे हैं पाटी में Did you see signs of this? So I'll complete the other question first तो में को MP ship की कोई लालसा नहीं है ये मुझे प्यार से बोलते तो मैं हर हाल में resign कर देती, मुझे कोई समस्या नहीं है मुझे नहीं लगता कि कोई पद में मैं बंधी हूँ मेरको लगता है कि मैंने बहुत काम किया है और मैं काम बिना पद के भी कर सकती हूँ लेकिन जिस तरीके से इन्होंने मुझे मारा और पीटा है अब चाहे दुनिया की कोई शक्ती लग जाए मैं किसी भी हाल में रिजाइन नहीं करूँगी मुझे पता चल रहा है मुझे बताया जा रहा है कि इसी वजे से मुझे कारेक्टर असासिनेशन करा जा रहा है विक्टिम शेमिंग करी जा रही है मैं बिलकुल रिजाइन नहीं करूँगी I'm the youngest woman parliamentarian in the parliament right now and I will work very hard मैं बहुत शिद्दत से महनत करूँगी और मैं एक ideal parliamentarian कैसी होती है मैं वो बनके दिखाऊँगी On the question of did you see signs of it happening? See I've been there since 2006 जब हम 2006 में साथ में सब काम करते थे तो एक बहुत अलग तरीके का environment था एक बहुत जोश था ground पे काम करते थे हम लोगों के बीच में रहते थे मैंने बताया मैं साथ साल जुग्यों में रही हूँ और हम सब इस तरीके से काम करते थे लेकिन जब power आती है और सत्ता आती है तो मुझे लगता है उसके साथ बहुत सारी चीज़े आती है और सबसे बड़ी जो cen आती है उसको कहते है एहंकार तो धीरे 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 जब एहंकार आपके सर पे सवार हो जाता है तब आपको शायद ये नहीं दिखता कि क्या सच है, क्या जोट है क्या सही है, क्या गलत है ये साइन्स हम लोगों ने देखे हैं और over the years देखे हैं पर मैंने कभी ये नहीं सोचा था कि एक लड़की जिसने कभी इनका तो छोड़ दीजे किसी का भी बुरा नहीं करा जो कभी जूट बोलती ही नहीं है मेरे लिए ये बात सब जानते हैं और अगर मुझे कभी मतलब मैं कभी कुछ गलत नहीं करती ऐसी लड़की जिसको ये सब जानते हैं उसके साथ पहले तो उसको पीटा जाएगा और उसके बाद उसको पूरी तरीके से character assassination करके isolate करवा दिया ये मैंने कभी नहीं सोचा था आप जब एहंकार की बात करते हैं ये किस में आ रहा था सब में जो office bearers है या कुछ लोगों में मुझे तो लगता है कि सब में ही एहंकार बहुत बढ़ गया है बट मैं ये मानती हूँ कि everything begins from the top so I think that हमें बहुत जादा rethink करने की जरूरत है और हमें जमीन पे ground पे लोगों के साथ रहने की जरूरत है जो हम पहले करते थे मैं ये मानती हूँ कि जैसे ही आप लोगों के बीच में रहते हैं और लोगों के साथ काम करते हैं तो उससे जो आपको एक energy मिलती है उससे जो आपको inputs मिलते है उससे जो आपकी soul की cleansing होती है वो कि तो पहले अपने अंदर वो क्रांती लानी पड़ेगी और पहले अपने घर में, अपने पार्टी में वो सारी क्रांती को हमें इंप्लिमेंट करना पड़ेगा। सब उनको भूल चुके हैं, बिट्रेल वहां से शुरू हुई, बिट्रेल आप तक पहुंची है अब। किया, जहां पे मैं लोगों के साथ उठती थी, बैठती थी, आज वही लोग मेरे परिवार तक पहुंच गए, आज उन्हाने क्या नहीं करा मेरे को डराने के लिए और धमकाने के लिए, मेरा चीर हरन तो मेरा उस घर में हुआ, और चरित्र हरन मेरा रोज चलाया जा रहा है, तो मुझे समझ नहीं आ रहा कि ये कैसे हो गया, और क्यूं हुआ, और इतनी बुरी तरीके से आप किसी को, मतला, ट्रीट करोगे, तो मैं, I feel very betrayed, I feel very let down, I feel… रोज मुझे दोशी करार करने में लगी पड़ी है, तो वो ये कैसे कह सकते हैं कि free and fair investigation हो, मैंने तो सिर्फ एक call करी और मैंने एक complaint करी, उसके बाद तो इतने दिन से मैं चुपी बैठी हूं, क्योंकि मैं चाहती थी कि free and fair investigation हो, पर आज free and fair investigation कैसे होगा, क्योंकि हर दिन कभ कभी कोई CCTV footage जो कि doctor है, वो डालते हैं, कभी कहते हैं, बीजेपी का agent है, कभी character assassinate करते हैं, कभी धमकाते हैं, तो कैसे free and fair investigation होगा, तो अगर वो really में चाहते हैं, और चाहते थे कि free and fair investigation हो, तो मैं तो पस यही चानना चाहती हूँ, फिर ये पूरी army of netas and trolls, मेरे पर क्यों छो आपने तो, आपने तो पूरी की पूरी army जोग दी, ये प्रूफ करने के लिए, कि मैं तो जूट बोल रही हूँ, तो फिर कैसे free and fair investigation होगा, आप, you have worked with many victims, and as you always know, कि victims हमेशा, they wonder, कि जो महिलाएं हैं, वो हम्यारे साथ क्यों नहीं हैं, चाहे परिवार की महिलाएं हो, या workplace में जब violence होता है, तो workplace में जो महिलाएं हैं, you always feel that a woman should stand by a woman, do you feel that Sunita जी हो, या फिर आतिशी जी हो, इन दोनों के तरफ से आपके खिलाफ, या आपके support में अगर वो नहीं कहीं, तो do you feel betrayed by them? जी मैं तो बस इतना कह सकते हूँ कि, आज मेरे साथ हुआ है, कल पतानी किसके साथ होगा, बहुत हिम्मत चाहिए, इतने powerful लोगों के खिलाफ लड़ने के लिए, मैंने आज वो हिम्मत दिखाई है, बढ़ हाँ ये जरूर है कि मैं पूरी तरीके से अकेली हूँ, मुझे ब कपड़े नहीं फटे, इसके तो सर नहीं फूटा, ये तो जूटी है, ये तो बीजेपी की एजेंट है, तो मेरा दिल बहुत टूटता है, क्योंकि मैं ये मानती हूँ, कि हर महिला को महिला के साथ खड़ा होना चाहिए, अगर मैं एक बात चिला चिला के, रो रो के, गिड का फाइदा होगा, मैं किसके इशारे पे करूँगी और मैं क्यों करूँगी, इससे मुझे क्या मिलेगा, मेरा करियर खतम हो गया, मैं बरबाद हो गई, ऐसी सिचुएशन में मैं क्यों बोलूँगी, वाई विल आ लाए, सो ऐसे टाइम पे भी, जो महिलाएं हैं, और स्प से सारी महिलाएं जो पॉलिटिक्स में हैं, मैं उनको यही बोलना चाहती हूँ, अगर आज हम चुप रहे और हमारे साथ कुछ गलत हो रहा है, तो यह बार बार होगा, यह और लोगों के साथ भी होगा, हमारी अगली पीड़ी के साथ भी यही होगा, तो आज अगर हम लड हमारे साथ कुछ गलत होता है, तब ही जाके तो सुधार होगा, तो मैं उस सुधार के प्रती काम कर रही हूँ, और मैं यह मानती हूँ कि महिलाओं को महिला का साथ देना चाहिए, उनका दर्द समझना चाहिए, क्योंकि कोई भी महिला, और स्पेशली मैं, जिसका इतना करि देना मारे साथ धाली है, अब अब आफर आफ्र आओ थी इस इन इन कि प्लेश यहाँ, दो यू फेला है, तो मैं नामा मिपार्टी, ज्वरी हमारी पार्टी, और मैं अपनी पूरी कोशिश करूँगी, कि इस पार्टी को ठीक करा जा सके, और इस पार्टी की जिस तरीके क जो direction हो गई है कि अगर एक महिला आवाज उठाए पूरी की पूरी काइनात लगा दी जाए कि उसको दबाया जाए मुझे नहीं लगता कि this is a good culture in any party अगर कोई case है और अगर उसके so-called दो version है तो उन दो versions को पुलिस को तो investigate करने दो आपने तो court के बाहर ही खुदी बस वो कर दिया कि नहीं होई नहीं सकता तो ये ठीक नहीं है तो मैं ये मानती हूँ कि मेरी party है और मैं पूरी कोशिश करूँगी कि इस party को सुधारा जासे Do you feel that तेरा others in your party आप तो लड़ गई क्या और महिलाए है या और कोई है जो ऐसे डरे हुए है आवाज नहीं उठारे बट ये रेडी तो स्पीक अप if they have the fear if they have freedom from fear कैसे freedom from fear होगा देखे ना मेरा क्या हाल किया है नोंने एक तो मैं पीटी गई और उसके बाद मुझे पूरी तरीके से मेरा character assassinate कर दिया गया और मुझे पूरी तरीके से isolate कर दिया गया इतनी victim shaming करी है कि उसके कोई हद नहीं है तो कैसे किसी में हमात आईगी आपने तो मेरे को इस तरीके से करके एक example बनाया है कि अगर कोई आवाज उठाएगा तो स्वाती जैसा हाल कर दिया जाएगा वो भी स्वाती का जिसने 2006 से काम किया हर समय साथ रही कभी कुछ गलत नहीं करा हमेशा सही के लिए खड़ी रही उस लड़की का आज उस fighter को इन्होंने आज victim बना के शोड़ दिया तो कैसे कोई आवाज उठाएगा स्वाती जी जिस तरह इस पॉसबल आप कह रहे हैं कि विभव सब कुछ जानते हैं राजदार हैं यूव जानती होंगी इनके कई राज तो अगर विभव को प्रोटेट कर रहे थे क्योंकि आप भी जानती हैं उस पार्टी के राज चाहे financial irregularities का जो आरोप है उन पे आप भी तो जानती होंगी उस सब के बारे में पहली बात तो मैं इस तरीके के कामों में ना तो involved होती और ना ही मैं इस तरीके के कोई राज जानती हूं नमबर वान नमबर टू यह है कि उन्हाने क्यों करा बिभव ने क्या करा उन्हाने क्या करा तो जब मैं involved ही नहीं हूँ तो मुझे उस तरीके के राज कैसे पता चलेंगे रागव चडड़ा इस बैक डिडी का उन्होंने बात की आप से मुझसे पार्टी में संजे सिंग जी ने बात करिये क्योंकि मुझे ऐसा समझ में आ रहा है कि संजे सिंग जी को बोला गया था बाकी पार्टी में सबने आपस में एक दूसरे से बात करिये मेरे close friends से बहुत लोगोंने बात करिये लेकिन मेरे से डिरेक्ली सिर्फ संजे सिंग जी ने बात करी है मैं इसलिए पूछी हूँ क्योंकि उड़ती उड़ती खबर है कि तीन लोग हैं जिनके राजसभा सीट्स रिजाइन करने को रिक्वेस्ट या आदेश दिये गए हैं मैं अपना बता सकती हूँ मेरे से तो ऐसी कोई भी बात नहीं हुई और जैसे मैंने बताया था कि अगर मुझसे प्यार से बोलते तो मैं तो जान दे देती राजसभा सीट तो बहुत चोटी बात आज इस देश की संसद में 14% महिलाएं और स्टेट के जो लेजिसलेचर उनमें उससे भी जादा कम महिलाएं तो ये सब कुछ होता ही इसलिए है क्योंकि महिलाएं पॉलिटिक्स में बढ़ चड़के हिस्सा नहीं लेती हैं मैं सबसे अपील करूँगी सभी महिलाओं से अपील करूँगी जब तक हम 50% संसद में और लेजिसलेचर में नहीं होंगी तब तक मुझे नहीं लगता ये देश आगे बढ़ सकता है और तब तक इसी तरीके से यही होगा महिलाओं के साथ तो मेरी सबसे अपील है बढ़ चड़के पॉलिटिक्स में हिस्सा लीजिए मेरी ये भी अपील है कि आगे बढ़िए और अगर आप कोई पॉलिटिकल पार्टी का हिस्सा है और आपके साथ कुछ गलत होता है तो आप आवाज जरूर उठाएं क्योंकि हम सब पॉलिटिकल पार्टी इसका हिस्सा बनती क्यों हैं हम कुछ बदलाव चाहते हैं तभी तो हम हिस्सा बनते हैं नहीं तो एक इनसान आम इनसान अपने घर पे या अपने एक नॉर्मल जो बाकी लोग काम करते हैं उसमें रह सकती है वो इतना संघर्श करके एक पॉलिटिकल पार्टी का हिस्सा सिर्फ एक बड़े बदलाव के सपने के साथ ही तो बनती है तो अगर हम आज जहां हैं वहाँ बदलाव नहीं कर पाए तो फिर किस तरीके से इस देश में बदलाव होगा और ऐसे अगर political parties में मारा पीटा जाएगा और उसके बाद भी आपको दबाया जाएगा कि चुपो जाओ चुपो जाओ नहीं तो तुम्हें खतम कर दिया जाएगा तो देश कैसे आगे बढ़ेगा तो मेरी तो सारी महिलाओं से यही अपील है अगर किसी महिला के साथ कुछ गलात हो रहा है आप उसकी बात सुने उसके साथ खड़े हूँ और दूसरा ज्यादा से ज्यादा आप politics में participate कीजिए आज हम जो बदलाव करेंगे वो नीव होगा आगे हमारे आने वाली पीड़ी की महिलाओं के लिए वो बच्चियों के लिए उनके लिए हमें लड़ना है और आज हमें बदलाव करना है जहां आपकी party ने आपको completely betray कर दिया isolate कर दिया वहीं दूसरी political parties हो या फिर महिला workers हो और social workers वो सब आपके साथ खड़ा होना चाती है they want to support you but you will probably hesitate कि अगर कोई BJP से है तो नहीं करूँगी मैं क्योंकि I'll be called a BJP agent या फिर कोई Congress से हो तो I'll be called a Congress agent तो that might make you hesitate in taking steps to take their support ऐसे है क्योंकि LG ने भी का है that he wants to help or he supports you तो are you hesitant in taking people's help? ऐसा कुछ नहीं है मैं कोई hesitation नहीं है मेरे अंदर और बठाँ ये जरूर है कि इस वक्त मैं जो बस एक ही feeling बहुत जादा feel कर रही हूँ मैं मैं बहुत strong हूँ और मैंने बहुत बड़ी-बड़ी लड़ाईयां जिन्दगी में लड़ी है और मैं कभी डरी नहीं किसी से लेकिन पहली बार जिन्दगी में मैं अंदर तक तूट गई हूँ मतलब जिस लेवल की anxiety मुझे हो रही है मेरे को मैं बहुत survivor से मिलती थी वो हमेशा बताते थे तो मेरे को बात समझ नहीं आती थी I am feeling very anxious मैं बहुत anxiety है मुझे मुझे इस वक्त डर लग रहा है मुझे एक बहुत sense of betrayal है और मुझे ऐसे अंदर से लग रहा है कि मैं अंदर से तूट गई हूँ कि मेरा सब कुछ खताम हो गया और मैं बहुत ही ज़ादा victimized हूँ तो इस वक्त frankly मैं ये नहीं सोच पारी कि कौन मेरी मदद कर रहा है कौन नहीं कर रहा मुझे बस जो दिख रहा है वो बस ये दिख रहा है कि जिनके लिए मैंने इतना कुछ किया जिनकी साथ मैंने हमेशा दिया जिनके लिए मैंने मैं जान दे सकती थी उन लोगों ने आज मेरे साथ क्या किया तो unfortunately right now I am in that circle which every victim probably goes through where I am feeling very victimized and all my thoughts unfortunately are right now around that you keep reliving that incident of May 13th every day at 6 a.m. dot I wake up and I wake up with a very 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 horrible feeling in my stomach I am feeling anxiety almost the entire day my whole family keeps me in a new way my mother is and they have grown up with me I am growing up with me my husband is we are just a single parent and they are just a single parent and they have looked very much and we have not seen a lot of things but we have not seen our entire life they have grown up with me they have grown up with me I am a family I am afraid of my mother and I am very close to her they also are my mother they are also my mother even if you look at her today if you see them then they will look at her to look at her I am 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 वो रो रही हैं लेकिन वो रोते हुए भी हुए भी बार बार मुझे यही कह रही है कि हम लडेंगे they are also very strong, I am also very strong but जब इतनी बड़ी घटना आपके साथ हो जाती है तो कही ना कही आपका पूरा strength खिच जाती है but like I said, they tried their level best to make a victim out of me they have tried their level best to completely finish me but I won't allow that to happen, I have the support of my family and मुझे पता है कि मैं सच बोल रही हूँ तो क्योंकि मैं सच बोल रही हूँ, मेरे को पूरा विश्वास है कि बगवान मेरे साथ है और आगे भी मेरा साथ देगा जब मैंने यह step लिया, तो मैंने यह नहीं सोचा कि मेरे करियर का क्या होगा, मैं कहां जाओंगी, मेरे तो कोई साथ नहीं देगा कौन मेरा साथ देगा, कौन नहीं देगा मैंने यह सब नहीं सोचा और मैं यह बिल्कुल नहीं सोचूंगी और मैं सारी महिलाओं को यह ही कहना चाहती हूँ अगर किसी ने आपको पीटा है तो उसके उखिलाफ आपको action लेना ही चाहिए चाहिए उसके बाद जो आपके साथ हो वो देखा जाएगा क्योंकि अगर आज आप चुपो गई तो उसकी हिम्मत इतनी बढ़ जाएगी कि वो आगे चलके पता नहीं किसी के साथ क्या करते Finally, what do you want at this stage? Do you want, of course you want justice but do you want even to see in custody? Do you want the people, you are saying एक कोई conspiracy है, वो अकेले नही कर सकता ऐसे हिम्मत नहीं होगी किसी हम के residence में वो मार पिताई करे Do you want more people to be arrested? What do you want right now? I just want a proper investigation in the matter मैंने बिल्कुल सच बताया कि मेरे साथ क्या हुआ और कहा हुआ और उस घर में कौन थे तो ये सारी बाते मैंने बताई है मैं चाहती हूँ proper investigation हो ना मैं किसी को clean chat दे रही ना मैं ये कह रही कि इन्होंने करवाया क्योंकि मैं कौन होती हूँ बोलने वाली भाई मैं वहाँ थी मुझे बुरी तरीके से पीटा गया मैं चीक चला रही थी मेरा कोई साथ नहीं दिया गया कोई मुझे बचाने नहीं आया और उसके बाद भी मेरे पर attack पर attack पर attack कराये जा रहे है तो ये सब कुछ है ये मेरे को लगता है सब देख रहे हैं मैं भी देख रहे हूँ आप तो दिल्ली पुलिस प्रॉपरली जांच करके बताईगी कि क्या हुआ क्यों हुआ और कैसे हुआ because fact तो यही है न at the end of the day आप कितने भी जूट बोल दीजे आप कुछ भी कर दीजे आप मेरे को पता है बहुत बड़े लोग हैं आप overnight किसी को भी खतम कर सकते हैं आप उसका character assassinate कर सकते हैं जो आप मेरे साथ कर रहे हैं लेकिन सच तो सची रहेगा वो CCTV footage कहां है वो doctored video जो release करी गई उसकी पूरी video कहां है वो जैसे ही सामने आएगा तो सच पूरा हो जाएगा वहाँ पे और भी लोग थे वो क्या कह रहे हैं वो भी तो देखना पड़ेगा और जो ये दिखाया जा रहा है कि देखिए ये तो इसको ये अपशब्द बोल रही है तो security वाले ये तो बताएंगे न कि मैं पहले गई उसके बाद बिभाव गया उसके बाद कितनी देर के बाद security को अंदर बुलाया गया तो वो जो वीडियो है वो तो पूरे मैं वहाँ पे एक सवा घंटे डेड़ घंटे थी उसके तो एक मिनट भी नहीं दिखाया तो वाद यू थिंग अनिबडी वोड दू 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 अपके पास था क्या जो आप पे इतना वाइलन्स किया जाए जाए बावर जो आप से निकालना जाते है क्या क्यों पीटा गया आपको जो भी मैने मुझे लगा वो सब कुछ मैं दिली पूलिस को बता रही हूं दिली पूलिस को इंवस्टिए करने दी जे अन्यू पूलिस on the motives right thank you so much Swati ji for spending time with us and explaining as to what happened and I hope you have the strength to deal with this mental trauma that you're going through right now yeah thank you ma'am thank you so much